दोस्तो आज के वकत में हम सब microwave oven का यूज़ करते हैं या अगर नहीं भी यूज़ करते हैं तो कहीं न कहीं आपने देखा होगा और सोचा होगा कि ये कैसे possible है कि हम कोई भी चीज़ को बड़े ही अराम से बड़े कम वकत में गरम कर पाते हैं तो इस oven में ऐसी क्या चीज़ है या वो क्या science है microwave oven में जो खाने को इतने कम वकत में इतना गरम कर लेती हैं तो आज आप ये वीडियो देखते रहें क्यूंकि आज इस वीडियो में मैं आपको microwave oven के बारे में ही बताने वाला हूँ दोस्तों अगर आपको ये वीडियो देखने के बाद वीडियो पसंद आए तो like बटन जरूर दबाईएगा जो वीडियो के आपको नीचे मिलेगा और अगर आप रुजाना इसी तरह की tech वीडियो और informative वीडियो देखना चाहते हैं तो subscribe बटन दबाईए वो भी आपको वीडियो के नीचे मिलेगा ताके रुजाना अप्लोड होने वाली वीडियो का notification आप सब को मिल सके अस्लाम अलेकुम दोस्तों मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं टेकिन फो एडियू चलिए शुरू करती है अब दूस्तों अक्सर वीवर्स दो आप कैसे करता है और क्या इनका यूज करना सेफ है या नहीं तो आज इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि माइक्रोवेव अवन का क्या complete concept है अब दोस्तों यहां पर जो माइक्रोवेव्स हैं वो basically electromagnetic wave हैं और ये wave radio waves और infrared waves के बीच में आती है अगर हम बात क spectrum की अब दोस्तों माइक्रोवेव अवन में जो common frequency को यूज के जाता है वो होती है 2.45 GHz और एक device जो इन waves को produce करता है उसका नाम होता है magnetron और यहां पर काम मिलिया जाता है thorium का और tungsten का और जब हम उसे power देती हैं तो वो electron की stream को बाहर निकालता है और वो stream उस 2.45 GHz पर आग माइक्रोवेव अवन की जो अंदर वाली दिवारे हैं वो असल में ऐसी बनी है कि waves reflect हो और अवन की अंदर ही रहें अब होता क्या है कि अवन में जो भी हम खाने का सामान रखती हैं गरब करने के लिए तो उस खाने में जो fats है water molecules है या sugar वगएरा है वो उस microwave को observe करती है और उन में मौझूद molecules बहुत तेजी से vibrate करती है जिससे output में हमें 8 heating effect देखने को मिलता है और हमने जो भी चीज अवन में रखी होती है वो गरम हो जाती है अब दोस्तों बहुत सारे doubts भी है अवन को लेकर कि जो microwaves हैं वो खाने को नुकसान पहुंचाती है खाने में radiation घुस ज जो है वो non-ionization radiation है बिलकुल same frequency है जो घर में हम wifi में यूज करते हैं फरक सिरफ इसना है कि इसमें जो power है वो थोड़ी अलग है थोड़ी ज्यादा है लेकिन इसका मतलब यह हरकिस नहीं है कि अगर आपने microwave oven में खाना करब करके खा लिया तो आपके जिसम में radiation घुस जाएग आप बिना किसी परेशानी के oven को यूज कर सकते हैं दोस्तों ये concept बड़ा कमाल का concept है ये असल में एक accidental discovery थी जो हुई थी वर्डवार टू में बाद में इसका patent किया दिया और finally आज हम इसको use कर रही है microwave ovens में तो अमीर करता हूँ कि आपको microwave oven के बारे में पता चल गया होग कि ये क्या है काम कैसे करता है और इसका इस्तमाल करना ठीक है या गलत है वीडियो देखने के लिए आपका बहुत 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 शुक्रिया और अगर आपका कोई भी स्वाल हो या राय हो तो वीडियो के नीचे comment जरूर की दिएगा और अगर अभी तक आपने tech in video को subscribe नही कि यगा आप एला है